तो देखें हमारे भगल में दो लड़की हैं और किसी परिचे के मोहताज नहीं है इनको आप जोए कि सोसल मीडिया फ्लेटफार्म पर जरूर देखे होंगे कहीं न कहीं तो यूटूब पर तो ही इनको देखे ही होंगे इनसे पहले भी हमारी मुलाकात होई है और इनसे पहले भी हमने वारता किया था जब जुलूर दादा के हम लोग इंटर्वू लेने आये थे उस समय क्योंकि इनके साथ साथ जुलूर दादा के साथ साथ इनको भी साथ में देखा गया था ये तो पाले से वाइरल है जो लट दादा तो बाद में वाइरल हुए थे तो थोड़ा सा जीवन के कठिनाईयों के इनके डगर के बारे में हम लोग इनसे चर्चा करेंगे कि ये कब कैसे निकल करके आए थी और थोड़ा सा हम ही आपको बता दें कि इसमें गोरगपुर में एक मंदीर था वहीं पर पहली ये हर्मोनिया बजा करके मुड़ान वगरा होता था उसी में पैसे कमाती थी क्यों रगनी जी रगनी बिसकरवाह ये उनके सिष्टर है क्या नाम हुआ आपका राधा जी है तो देखे थोड़ा साम चाहेंगे कि पारे में जो दर्सक उनको थोड़ा सा बहुत साट में बता दीजेगा वहां पर हम लोग मुड़ान वड़ान होता था तो गाते बजाते थे अपना जीवन यापन करते थे तो वहां पर कैसे क्या मतलब नेक मिलता था वहीं पैसा मिलता रहोगा उसमें तो उससे खर्च मुड़ान हो रहा है तो वहीं पर क्यों गाना गाने वाली एक लड़की ऐसे होता था लेकिन अब जो हैं कहीं आपकी पाचान बदल गई है और लोग यहां पर सोचे कि हम जैसे लोग या फिर जो भी मेडिया के लोग हैं वो लोग यहां पर पहुंच रहे हैं इंका इंटर कि मचारी के जैसे तड़क्रे जवानी रहुंच रहा हैं कि सबसे पहला वाइरल हुआ था तो इसमें सावन का सीजन चल ला है तो इस सावन के महीने में कोई एक सावन वाला गीत हो जो कि अभी अभी आपका हाली में पब्लिस हुआ है तो देखे सावन का ये गीत इनका अभी जश्टी पब्लिस हुआ है और किस चैनल पर आप सुनने को मिलेगा जो दर्सक हैं मेरी रागनी विसकर्मा बहुत प्यार मिला डेड़ लाग चला गया दो तीन दिन में चल ये देखे सावन का समय तो उसको प्यार तो मिलना लाजमी है और रागनी विसकर्मा का कोई गीत गाते है वो तो वैसे ही वारल चला जाता है और थ्वास हम आपसे जाना चाहेंगे जो आपकी सिच्छा है मलब ऐसे हम लोग पहले भी आपसे वारता के तो आप उसमें बोले थे कि हम एक तक भी नहीं पढ़े है तो यहाँ पर कैसे याद करती है यहां पर कोई गाना लिखता है तो उसको आप फिर कैसे याद करती है तो आप ऐसे बताते रहेंगे हम गाते रहेंगे अच्छे तो बैठके बताते रहेंगे आपको ज्यादा कठिनाई नहीं पड़ता है बहुत जल्दी याद कर लेते हूं पबलिक के प्यारबाने के लिए अब क्या मतलब आपको यह नहीं लगता कि हमको भी थोड़ा बहुत पढ़ लेना चाहिए कमसकम गाना तो याद कर लिया जाय साने आपको लगता कभी लगता है और कि अगर जब उपढ़ाई करूंगी तो यह पढ़ाई भूज़ जाएंगे कोई चीज पर ध्यान हो जाता है तो फ़ीज से अपना ध्यान नहीं अटाना चाहिने तो नहीं घाटके होंगे नहीं वस गाटके पतह चेछे लेकर करें। बसके वल पेपर पर आपको लिखकर दे दिया जागा याद करेंगे नहीं तो एक विक्ति आपके साथ बैठा रहेगा वो आपको बताए गा तभी आप आप की आप पढें गाएंगे वाकि कोई कोई पढ़ेमिया हम दस गाना याद करते हैं एक दिन में अच्छा एक दीन में वै एक तेजी कोषिजिके थी आवैने, तेजेनी मेरसा कि परोग्या जाए, यह है सबसा ज़ा कि पढ़ने कोषिजिना एक उस-थिड आडर पॉस्टिंपें ़िझान जाएंध एक शभागधर भěतजी का अटो सिर्वा तरना मे happening तो आपको क्या करना है आगे चल के यहीं काना बजाना तो आपके जो पूरवज थे मतलब यानि कि आपके पिताजी वगर भी यहीं काम करते थे मेरी मम्मी पपा धोलक हर्मनिया से बजागा कर हम लोगो पोस्त पाल कर इतना बढ़ा किये तो उसके बाद हम लोग भी वहीं पकड़ कोई भी जचा आपके घर में दरोगा सहाब होंगे तो आप भी दरोगा बन जाएंगे अब आप मेडिया वाले भीया बने हैं कल को आपकी परिवार में आपके कौन-कौन है कितने भाई भाई बहन हैं हम लोग तीन भाई बहन थेन भाई अब हम लुग पईदार है और ममि पपा रहा था था हम लोगा कि भगाव भज कर और मनद पईस्य गाना जब पना कितने स्पघ्षिवितों रहा जो एक गाना में और गाना सुनीच को यहकर और यह काफी वायर आफंद रूड़ide तो सबस्के हैं लुटा बाद आमर जाये जामत मर तो हरे चलाब जाये जामत मर तो हरे चलाब जाये लुटा बाद आमर जामत मर तो हरे चलाब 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 जामत मर तो हरे चला अर्रा एलती सोजादू मुखाग जाए जाहमत रुमर जोहरे किलाग जाए बहुत सुन्दर दिखे रखे जाहरे किलाग दाए है आप सब्सक्रों गलियanda प्रावर नहीं नहीं चलिए कब तक ट्रेंड कर देंगे इनको नई मेरे उपर नहीं है जो भी कुछ है आप लोग के प्याज तो कर रही होंगी ने लगातार आप सबके उपर है और पबली का प्यार सपोर्ट से हम क्या करेंगे हम खुद आप लोग के बाद दौलत से हैं आपके आपके काबिलियत है तभी तो आप यहां तक पहुची है अपने काबिलियत के बल पर ही तो आप यहां तक पहुची है लोगों का काम है हाइलाइट करना लोगों के पबलिक तक हम लोगों को पहुचाना एक काम है लेकिन जो कि आपकी काबिलियत है आपके गाने अच् किया जाए माइक थोड़ा सा ले लीजिए और यहीं वाला जो भक्ति गीत है जो भी आप बोली हैं वहीं वाला कोई एक भक्ति गाना होते हुए फिर जो है कि हम लोग वीडियो को समाप्त करेंगे और फिर बात में जब कभी दुबारा फिर से हम लोग रागनी विश्करमा से कि भी आप मिलेंगे तो फिर से इंसे कुछन कुछ वार्ता जरूरोड़ों के घाए कर दोपन गवका मुपार और इंप वर म opener threads पार ओर म जब्ली यहां ज़र कर दो कर दो में आ जब्ली में घर पका खाल ब्लीक कर दो में जिल को जब्लै कर दो चले बहुत सुन्दर्द के प्रतिभा की धनी रागी नीविसकर्मा हमारे साथ ती है और उनकी सिष्टर राधा है उभरते हुई कलाकार ये भी है आगामी भवस में इनके भी गाने आपको कहीं कहीं यूटूब के माध्यम से देखने को जरूर मिलेगा और रागनी बिसकर्मा आज हमारे साथ जुड़े होती है इनसे हम लोग जानने का प्रयास किये कि इनके प्रिष्ट भूमी थी कैसी थी और अब जाकर के इनके जीवन में कितना बदलावाया है बहुत जल्ली साथी के लिए बड़ा डिमांड हो रहा है तो अभी आपकी साथी करने के इच्छा नहीं इनका कहना है कि पिता जी से संपर्क जो लोग करेंगो उसके बाद ही साथी हो पाएगी क्योंकि जो लब मेरेज बाला मामला है उसे बड़ा किन है ये भी इनको पसंद नहीं की लब मेरेज हो अरेंज मेरेज का ही इनका पूरा पूरा जोए की ध्यान उसी पर है अभी तो पूरा फोकस आपका गाने पर है इसके बाद जब कभी अभी थोड़ा सा परिवार जब अच्छी तरह इस्तिर हो जाए उसके बाद ही साधी करने का कोई प्लान होगा जब बहुत बहुत धन्यवाद देखें प्रतिभा धनी ये लोग हमारे साथ जुड़ी होई थी और ऐसे ही प्रतिभा के धनी लोगों से हम आगे भी आपको रूब्रू करवाते रहेंगे खबर देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद